नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग ये दो आप सब जानते हैं कि अर्विंद केजरिवाल ने दिल्ली में बहुत सारे काम किया है शिक्षा, स्वास्त, महला क्लिनिक्स बहुत सारे यहां तक कि अपोजिशन्स वाले भी अर्विंद केजरिवाल के कामों की तारीफ करते हैं लेकिन एक बात सौचने की है जिस अर्विन केजरिवाल को अपना 10 मिनीट का नॉमिनेशन फायल करने के लिए 6 घंटे तक इंतिजार करना पड़ा उसी अर्विन केजरिवाल को आपके लिए इतने सारे काम करने के लिए कितनी सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा सोचिए ज़रा लेकिन उसके बावजूद भी अर्विन केजरिवाल ने हार नहीं मानी वो लड़ते रहे आपके लिए मेरे लिए, हम सब के लिए कईयों ने ये भी कहा कि केजरिवाल लड़ता बहुत है लेकिन ये किसी ने नहीं सोचा कि वो लड़ता क्यों है वो लड़ता भी तो हमारे लिए है ना खेर, अर्विन केजरिवाल ने तो एक बहतर मुख्यमंत्री होने का अपना वादा और अपने आप को साबित करके दिखा दिया है अब बारी हम लोगों की है आपकी, मेरी, हम सब की कि हम अर्विन केजरिवाल को इसके बदले में क्या देते हैं अभी फैसला मुख सुनाईएगा फैसला आठ फरवरी को कीजिएगा बटन दबाकर तैंक यूँ